Hello students, welcome to my YouTube channel. Students, अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ सबसे पहले मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, अगर मेरे इस चैनल को आपने नहीं सब्सक्राइब किया तो। तो चलिए अब हम वीडियो बनानी स्टार्ट करते हैं। तो आज हमने फाइंड आउट करना है area and perimeter of right angle triangle. Right angle triangle का हमने perimeter और area फाइंड आउट करना है, ठीक है। तो इसमें हमें एक right angle triangle दिया हुआ है ए बी सी, ठीक है, और उसके हमें साइड्स दी हुई हैं, ठीक है। तो हमने इसका क्या फाइंड आउट करना है, area और perimeter, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं हम इसको करना। तो देखिए यहाँ पे क्या हुआ है, सबसे पहले हम perimeter फाइंड आउट कर, perimeter फाइंड आउट करना बहुत ईजी है, ठीक है। तो perimeter of right angle triangle, right angled triangle this is equal to क्या होता है, सभी साइड का प्लस, वो क्या होता है, A B plus B C plus C A. तो ए बी कितना है, eight metre, B C plus plus B C ten metre और सी ए कितना है, एटीन मीटर। तो इन तीनों को प्लस कर देंगे, टेन और एट एटीन और eighteen eighteen, eighteen plus eighteen thirty six metre. तो ये तो बहुत इजी था, ठीक है। हमने तीनों साइड को प्लस कर दिया तो वो आ गया हमारा perimeter. अब हमने फाइंड आउट करना है area. area क्या होता है, area of right angled triangle, वो भी बहुत इजी है, ध्यान से देखिए। देखिए area of right angle triangle होता है one by two base into height, base into height, ठीक है। तो बेस इंटू हाइट होता है, तो वन बाई टू लिखा, बेस क्या है ये, इसको बेस बोलते हैं टेन, और हाइट क्या होती है, ये जो परपेंडिकुलर होता है ना, इसको हाइट भी बोलते हैं, ठीक है। राइट एंगल ट्रायंगल में ये परपेंडिकुलर होता है, यही इसकी हाइट होती है, ठीक है। तो यो कितना है, एट, एट मीटर, ठीक है, ये टेन मीटर, ठीक है। तो अब हम देखो इसकी कटिंग हो जाएगी, ठीक है। तो कटिंग करते हैं, फाइव टू का टेन और एट फाइव का फोर्टी फोर्टी मीटर। तो ये क्या आ गया इसका मीटर स्क्वायर। तो ये क्या आ गया? Area of right angle triangle. तो आई होप आपको अच्छे से समझ लग गया होगा कि area of triangle क्या, area of right angle triangle कैसे निकालते हैं और उसका perimeter भी कैसे निकालते हैं, ठीक है। अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी प्लीज़ लाइक शेयर ज़रूर करना। Thank you.